हेलो दोस्तों, welcome back to new video. उम्मीद करते हैं आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। दोस्तों आज की वीडियो में बात करने वाले हैं brand new Kawasaki ZX6R के बारे में। जी हाँ दोस्तों, फाइनली कंपनी ने अब इस बाइक को इंडियन मार्केट में लॉन्च कर दिया है। दोस्तों इन्होंने पहला जो धमाका किया था वो किया था दोस्तों ZX4R को लेकर। जब इन्होंने ZX4R launch की थी तब दोस्तों भाई यहाँ पे अंदाज़ा लगाया जा रहा था कि अब ZX6R को भी कंपनी इंडियन मार्केट में लॉन्च कर सकती है और वही चीज़ हुई। फाइनली बाइक में जो कंपनी ने इस बाइक को दोस्तों इंडियन मार्केट में लॉन्च कर दिया है। सो आज के इस वीडियो में इस बाइक के बारे में ही बात करने वाले हैं। चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। अगर चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करिएगा, बेल के आइकन को ऑन कर लीजिएगा ताकि ऐसी ही इंटरेस्टिंग वीडियो के नोटिफिकेशन भी आप तक पहुँचते रह सकें। सो, आप लोगों को बताना चाहूँगा दोस्तों, फाइनली कंपनी ने इस बाइक को इंडियन मार्केट में कल की डेट पे लॉन्च किया है। जी हाँ दोस्तों, कल की डेट पे जो है कंपनी ने इस बाइक को इंडियन मार्केट में लॉन्च कर दिया है। देखिए जो ZX6R है मुझे लगता है बहुत ही परफेक्ट बाइक है। इसलिए परफेक्ट बाइक है क्योंकि जो ZX4R है वो मुझे कहीं ना कहीं थोड़ा सा अंडर पावर लगती है अगर सुपर बाइक की कैटेगरी में हम जाएँ तो। और ZX10R जो है वो काफ़ी बड़ी लेवल की बाइक हो जाती है, हर किस हर कोई उसे हैंडल भी नहीं कर सकता, अगर बिगनर तो भाई बिल्कुल नहीं कर सकता। तो जाहिर सी बात है कंपनी को एक बीच का ऑप्शन रखना था, that's why company ने इस बाइक को इंडियन मार्केट में जो है लॉन्च किया है। और मुझे ऐसा लगता है दोस्तों ये बाइक इंडियन मार्केट में चलेगी भी। इवन मुझे लगता है कि ये 4R से ज़्यादा चलेगी, लोग इसकी तरफ ज़्यादा बढ़ेंगे। कंपनी ने प्राइस भी ठीक ठाक रखा है, बहुत ज़्यादा प्राइस नहीं रखा है। जी नौ सौ से थोड़ी सी महंगी है ये, इसके कंपेयर में कंपनी ने थोड़ा ही जो ज़्यादा प्राइस है इसका रखा है। बात कर ली दोस्तों इस बाइक के बारे में कि कंपनी ने इसका क्या प्राइस रखा है, तो आपको मैं क्लियर करना चाहूँगा। इस बाइक का दोस्तों एक्स रूम प्राइस आ रहा है लगभग इलेवन लाख रुपीज़ के आसपास की जो है इस बाइक को कंपनी ने एक्स रूम प्राइस रखा है eleven lakh nine thousand rupees. जी हाँ, बात कर लें इस बाइक के बारे में तो दोस्तों आपको मैं क्लियर कर दूं, इस बाइक में आपको जो इंजन मिलता है वो बहुत प्रीमियम इंजन है। कंपनी ने दोस्तों इस बाइक में आपको बता दूं थ्री थर्टी सिक्स सीसी का liquid cool four stroke inline four engine जो आपको इस बाइक में मिलेगा। ये बाइक मैक्सिमम पावर में लगभग दोस्तों one twenty four M M, one twenty nine P S के आसपास की पावर जनरेट करेगी एंड लगभग सिक्सटी नाइन के आसपास का जो टॉर्क है वो आपको इस बाइक पे मिलने वाला है। मतलब जाहिर सी बात है इस बाइक की जो परफॉर्मेंस वो आपको बहुत तगड़ी देखने को मिलेगी। इसमें दोस्तों आपको छः गियर मिलेंगे, इसमें आपको लिक्विड कूल इंजन मिलता है, राइड बाय वायर है। बाइक में आपको D O S C sixteen valve engine मिलता है, पर सिलेंडर फोर वॉल्व, तो टोटल सोलह इंजन सोलह वॉल्व हो गए। प्लस दोस्तों इस बाइक में आपको जो क्विक शिफ्टर है वो भी कंपनी ने ऑफर किया है।
इसमें दोस्तों जो टी एफ टी है उसमें कंपनी ने टी एफ टी डिस्प्ले यूज़ किया है, जो कि काफ़ी अच्छा डिस्प्ले, आपको सारे फीचर मिलेंगे, मोबाइल कनेक्टिविटी भी जो है आपको इस बाइक में मिल जाती है। इस बाइक का लुक एंड डिज़ाइन भी कंपनी ने फुली अलग किया है। इस बार तो नया नया डिज़ाइन आपको फ्रंट में पूरी तरीके से नया डिज़ाइन जो हमें इस बाइक में देखने को मिला है। फ्रंट में आपको बाइक में बता दूं dual channel anti lock braking system मिलता है। फ्रंट में 310 एम एम की डुअल डिस्क प्लेट है और रियर में 220 एम एम की एक डिस्क प्लेट आपको इस बाइक में देखने को मिलेगी। और इसका जो डिज़ाइन है दोस्तों कहीं ना कहीं जो है जेड एक्स टेन आर की तरह फ्रंट डिज़ाइन कंपनी ने दिया है, जो कि काफ़ी स्पोर्टी लगता है और स्पोर्टी विंड स्क्रीन भी कंपनी ने इसमें यूज़ किया है। तो भाई बहुत ही premium bike finally Indian market में आई है। अब इसमें आपका क्या कहना है आप बताइएगा, क्या लगता है आपको ये बाइक इंडियन मार्केट में चलेगी या फिर नहीं चलेगी, लोग पसंद करेंगे या नहीं करेंगे, नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। बाकी दोस्तों आप लोगों को ये बाइक कैसी लगी आप लोग नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताना। सो उम्मीद करता हूँ छोटी सी इंटरेस्टिंग वीडियो अच्छी लगी होगी। दोस्तों वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना, चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। लव you all, जय हिंद, वंदे मातरम।